Hello friends, lifestyle of house of में आप सबका स्वागत है। तो मैं आज आपके साथ में शेयर कर रही हूँ यहाँ पर शानदार ज़बरदस्त बालूशाही की रेसिपी। जो रेसिपी इतनी अच्छी है, ऊपर से जितनी ये क्रिस्पी है, अंदर से उतनी ही जूसी है, आप देख सकते होंगे इसको। और हमने इसमें कोई केमिकल वगैरह नहीं डाला है, अमोनिया वगैरह नहीं है, प्रिजर्वेटिव नहीं है, कुछ नहीं है। आप इसको आराम से बाहर रख कर भी पंद्रह दिन तक खा सकते हैं आराम से। और देखिए इसके लिए क्या क्या हमें चाहिए, तो मैंने स्क्रीन पे भी आपको बता दी हूँ, मैं बता रही हूँ। साढ़े तीन सौ ग्राम यहाँ पे मैंने मैदा ली हूँ, सत्तर ग्राम यहाँ पे लिया है मैंने घी, बेकिंग पाउडर मैंने लिया है वन टी एस पी और सॉल्ट हमने लिया है हाफ टी एस पी। अब इन सारी चीज़ों को पहले नमक हम डालेंगे और बेकिंग सोडा वन टी एस पी डाल देंगे इसके अंदर। और पहले इनको हम लोग मिक्स करेंगे हल्के हल्के हाथों से इसको पूरा मिला लेंगे ताकि ये ना बेकिंग जो पाउडर हमारा है वो हर जगह पे मिक्स हो जाए, नमक भी। इसके बाद में हम लोग इसमें डालेंगे जो हमारा ये सेवेंटी ग्राम घी है, ये डालेंगे इसके अंदर हम लोग और इसको अच्छी तरह से हम लोग मिलाएंगे हल्के हल्के हाथों से। हमको इसको इतना अच्छी तरह से मिलाना है ना ताकि जो मैदे का एक एक कण है इसमें जो मैदा है ये लग जाए और हमारा जो बालूशाही बने वो एकदम खस्ता बने, ऊपर से एकदम क्रिस्पी रहे, अंदर से एकदम जूसी। इसके लिए ये स्टेप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये इसको करने के लिए आपको एक एक मिनट लग जाएगा, एक या डेढ़ मिनट लग जाएगा, बट ये करिए, इसको स्किप मत करिएगा बिल्कुल भी, ये करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसके ऊपर ही डिपेंड करता है कि आपकी बालूशाही कैसी बनेगी। अब अब ये कैसे रेडी हो गया है, कैसे आपको पता चलेगा कि ये रेडी हो गया है, तो हम लोग इसको हाथों में लेकर ना मुट्ठी से बांधेंगे। देखिए मैंने अच्छे मुट्ठी में बांधा, जब मैं खोलूँगी ना तो ये टूटेगा नहीं, बिखरेगा नहीं। और अब मेरे हाथों से फोड़ने पर ये फूट रहा है। अब इसको हम लोग को गूंदना है, तो मैंने सिर्फ आधा गिलास पानी ली हूँ इस यहाँ पर, इसको इतना आटा गूंदने के लिए सिर्फ आधा गिलास। और ये है ठंडा पानी, ये सादा पानी बिल्कुल भी नहीं है। ये ठंडा पानी लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे अच्छे बालूशाही के लिए। हमें इसे अब इकट्ठा करते जाना है और थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाते जाएंगे और इसको इकट्ठा करते जाएंगे। और जो सारा आटा जो बिखरा हुआ है ना, इसके अंदर ये पानी डाल डाल कर इसको इकट्ठा करेंगे। गूंदेंगे नहीं बिल्कुल भी, इसमें ताकत लगाएंगे नहीं, एकदम हल्के हाथों से। देखिए मैं कैसे घुमा घुमा कर इसको पलट दे रही हूँ। जो नीचे का सूखा आटा है उसको ऊपर ले लेके जोड़ते जा रही हूँ। बस यही करना है हमको। और इसको ना मैंने सिर्फ आधे गिलास पानी से ही मैंने लिया था या गूंदी थी। आप, आप अगर नापेंगे तो साढ़े तीन सौ ग्राम मैदे मैदे में मैंने समझ लीजिए सत्तर ग्राम या एटी ग्राम मैंने यहाँ पे, ग्राम मैं बता रही हूँ, ग्राम मैंने यहाँ पे पानी ली हूँ। और इतने पानी में आ, मेरा ये आटा गूंद गया था। तो डिपेंड करता है कि आपका जो मैदा है वो कैसा है, पुराना है या नया है, तो इसके ऊपर डिपेंड करता है। अच्छी क्वालिटी का मैदा लीजिए, अच्छे ब्रांड का।
लूज़ भी अगर लेंगे तो भी चलेगा, बट अच्छा वाला मैदा लीजिए। और देखिए अब ये इकट्ठा हो गया है तो अब मैं इसको अच्छी तरह से दबा कर जोड़ दूँगी। दबाना मतलब एकदम ताकत नहीं लगाना है हमको इसको, और मैं इसको ऐसे ही मिलाकर जोड़ दूँगी। और जोड़ने के बाद में हमको इसके अंदर एकदम अच्छी तरह से देखिए ऐसे मैं कैसे गोल गोल इसको घुमा रही हूँ। ये अब हो गया है इकट्ठा यहाँ पर, और इसको इसी के अंदर मैं रख दूँगी। तो इसको ना रखना है हमें ढककर कम से कम 20 से 25 मिनट तक ज़रूर रखिए, क्योंकि हम लोगों ने इसके अंदर बेकिंग पाउडर डाला है तो उसको उसको वर्क करना ज़रूरी है। अब देखिए चाशनी आपको कैसी बनानी है। तो यहाँ पे मैंने दो कप शुगर ली हूँ, तो उसके अंदर मैंने एक कप पानी डाली हूँ। इसको बॉईल करना है, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। यहाँ पे चम्मच से देखिए मैं बूंद टपका रही हूँ, जो लास्ट वाली बूंद है उसको बहुत ध्यान से देखिए आप लोग, जो लास्ट वाली बूंद है ना वो उसको बहुत ध्यान से देखिए। देखिए ये देखिए, ये जो तार थी ये आनी बहुत ज़रूरी है। ये तार आ गई मतलब आपकी चाशनी रेडी है। इसको ज़्यादा मत पकाइए और चाशनी को रख दीजिए साइड में। अब ये देखिए आटा हमने लिया था, जो गूंधा हुआ हमारा आटा था, 20-25 मिनट बाद इसका ऐसा निकला हुआ है ये, और ये अभी भी खुला खुला है। और इसको हाथों में लीजिए थोड़ा थोड़ा और गोल गोल लीजिए इसका बॉल, और हाथों में बिना दबाए इसको बॉल बॉल बनाइए इसका, और बीच में देखिए उंगलियों की सहायता से इसके अंदर एक छोटा सा होल कर दीजिए, और ये आपका पहला बालूशाही का बेस तैयार है। इसको रखेंगे हम लोग साइड में। मैं आपको एक और करके अभी यहाँ पे दिखाती हूँ। ये देखिए इसको ना अच्छी तरह से गोल करना बहुत ज़रूरी है, बट बहुत ज़्यादा इसको दबाना नहीं है, मसलना नहीं है। देखिए मेरे बालूशाही में क्रैक दिख रहा है, ये क्रैक दिखना ज़रूरी है, ये नॉर्मल है, ये क्रैक दिखेगा तो भी चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है कि ये क्रैक नहीं दिखना चाहिए। और ये देखिए इसी तरह से ना हम लोग हमारे जो सारे बालूशाही का जो जितने भी बॉल हैं वो सब तैयार करके हम लोग साइड में रख लेंगे। ये देखिए पूरा आर पार होल करना भी बहुत ज़रूरी है। बहुत लोग सिर्फ थम लगा देते हैं, हो जाता है, ऐसा नहीं करिए। यहाँ पे मैंने तेल रखी थी गरम करने गरम करने के लिए स्लो गैस पे, तो मैंने इसमें एक छोटा सा हमारा आटे का जो गोली थी वो डाली हूँ। और ये देखिए बिल्कुल झट से ऊपर नहीं आ रहा है, इधर उधर होकर ये तब ऊपर आ रहा है। इसमें थोड़े थोड़े बबल आ रहे हैं। बस ऐसा ही तेल हमें चाहिए। अब ये ऊपर आ गया है, अब ये रेडी है हमारा तेल। इसके अंदर अब हम लोग डाल देंगे हमारा बालूशाही। और बालूशाही भी डालने के बाद में तुरंत देखिए रिएक्शन नहीं दे रहा है, फिर भी मैंने हमारे जो ये वीडियो है ना इसको मैंने थोड़ा सा आपको फास्ट करके ही दिखा रही हूँ, इसीलिए इतना जल्दी जल्दी बबल आपको दिख रहा है। ये बालूशाही को जब ऑयल में आप डालेंगे तो जब फर्स्ट टाइम डालेंगे ना इसको बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाएंगे जब तक कि ये खुद से ऊपर ना आ जाए। और ऊपर आने के बाद भी एक मिनट के बाद ही आप इसको छेड़ना, बिल्कुल भी पहले छेड़ना नहीं, वरना हमारा जो बालूशाही में अच्छे से मोयन हमने दिया है ये सारा बालूशाही तेल में बिखर जाएगा। तो देखिए इसको ऐसे ही तेल में रहने दीजिए, ये अपने आप इसको ऊपर आने दीजिए, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। एक से दो मिनट से लेके ढाई मिनट तक भी लग सकता है, बट गैस को फास्ट बिल्कुल भी मत करिए, एकदम स्लो रहने दीजिए, तभी जाकर ये बहुत अच्छे से क्रिस्पी वाला जो बालूशाही रहती है ना वो बनेगी और अंदर से एकदम सॉफ्ट और जूसी बनेगी। देखिए अब ये वीडियो मैंने फास्ट करी हूँ, इसीलिए ये ऊपर आ रहा है धीरे धीरे। देखिए ऐसे ही इसको ऊपर आने दीजिए और किसी भी पतली चीज़ से, मैंने यहाँ पे जो चॉपस्टिक होता है वो मैंने ली हूँ उसको पलटने के लिए। आप चाहें तो कोई भी पतला नाइफ़ वगैरह भी ले सकते हैं इसको पलटने के लिए, बट इसमें बड़ा चम्मच अभी मत लगाइएगा। ये देखिए अब यहाँ पे देखिए ये पतली स्टॉप चॉपस्टिक मैंने ली हूँ, इसकी सहायता से इसको धीरे धीरे मैं पलट ले रही हूँ बस, और इसको पकने दीजिए। अब देखिए ये थोड़ा सा सही हो गया है, थोड़ा सा मतलब पक रहा है ये, अब थर्टी परसेंट तक ये पक चुका है। अभी इसको पकने में अभी और टाइम है, तो ये धीरे धीरे इसको ऐसे ही पकने दीजिए। और इसका कलर हमें एकदम ब्राउन नहीं करना है, बहुत ज़्यादा लाइट ब्राउन जो होता है ना वैसा ही रखिए, बहुत ज़्यादा ब्राउन मत करिए इसको। अब ये देखिए सेवेंटी परसेंट तक हो गया है। इसके बाद मैं ये पूरा रेडी कर दूँगी। ये देखिए अब ये पूरा रेडी है। कलर से आपको पता चलेगा कि ये रेडी है कि नहीं और क्या हुआ है क्या नहीं। बस गैस को आपको एकदम स्लो करना है। जब फ्लोट होकर जब फर्स्ट टाइम में ऊपर आ जाते हैं ना ये, इसके बाद में आपको गैस को बिल्कुल एक से दो परसेंट ही तेज़ करना है, बस बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करना है। लो टू लो ही रखिए, मीडियम मत करिए लो टू। ये रेडी है, ये फर्स्ट बैच देखिए अब मैं निकाल रही हूँ यहाँ पे। और सेकंड बैच डालने के पहले तेल को करना है आपको ठंडा, इसके बाद में डालिए। मैंने तुरंत डाल दी थी ना, इसीलिए बहुत जल्दी जल्दी बबल आने लगा था इसमें, ये देखिए। बट मैंने गैस को बंद कर दी थी, पहले ही मैंने गैस को बंद कर दी हूँ। और देखिए अब इसको भी ऐसे आने दीजिए। यहाँ पे मैंने चाशनी रख दी हूँ, चाशनी रेडी थी, जो पहला बैच मैंने निकाली हूँ बालूशाही का, अब वो उसको इसके अंदर मैं डाल दूँगी। और इसको आपको कब तक इसके अंदर छोड़ना है, एक क्वेश्चन ये भी रहता है कि बालूशाही को चाशनी में कितना देर छोड़िए। और आपकी चाशनी होनी चाहिए एकदम गुनगुने से भी कम गर्म, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, गुनगुना भी नहीं चाहिए, गुनगुने से भी कम गर्म चाहिए हमें यहाँ पे चाशनी। आप उसमें उंगली डालें तो आपको थोड़ा सा बर्दाश्त हो उतना। और जब तक आपका ये सेकंड वाला बैच तल रहा है तब तक इसको आप बालूशाही में छोड़े रहिए। जब सेकंड वाला बैच आपका रेडी हो जाएगा तब इसको बालूशाही को इसमें से निकाल लीजिएगा। देखिए अब मैंने उसको कर दी हूँ साइड में, इसको एक बार पलट लेते हैं हम लोग। इसके रेडी रेडी होते होते फिर देखिए हमारी चाशनी भी अच्छी तरह से जो हमारी बालूशाही ने चाशनी को अच्छी तरह से सोक कर लिया था। मैं निकाल के इसको एक जाली के बर्तन में यहाँ पे रख रही हूँ। उसके नीचे ना ये देखिए सारा कितना सुंदर दिख रहा है ना। उसके नीचे मैंने एक प्लेट लगाई हूँ और प्लेट के नीचे जो एक्सेस चाशनी होगी वो निकल जाएगी। और ये चाशनी ठंडी होने के बाद में ये जो बालूशाही है ना, ठंडी होने के बाद में बिल्कुल नॉन स्टिकी बनेगा, चिपकेगा नहीं है आपके हाथ में बिल्कुल भी। इतनी अच्छी हमारी चाशनी रेडी हुई है यहाँ पर। सेकंड वाला बैच भी हो गया है, सब तैयार था। अब यहाँ पे देखिए मैंने गार्निशिंग वगैरह कर दी हूँ। तो कैसा लग रहा है आपको ये ये ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो एक लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मेरी कोशिश होती है हमेशा आपको एक अच्छी रेसिपी देने की। तो देखिए यहाँ पे मैं एक बालूशाही आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। बिल्कुल छूते ही ये टूट जाती है, इतनी अच्छी है, मुंह में डालते ही घुल जाती है, इतनी जूसी है ये, ऊपर से एकदम क्रिस्पी है, अंदर से एकदम जूसी है। तो मेरे बोलने पे ज़रूर बनाइएगा इस होली इस बालूशाही की रेसिपी। और देखिए कितनी लेयर वाली ये बनी है। तो अब मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।